Hello friends, welcome to our YouTube channel Taiyaribeginnerski। इस वीडियो के माध्यम से आपको CBSE 10th result से संबंधित जानकारी मिलेगी। पूरा वीडियो देखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। CBSE 10th class result 2021 की अगर बात करें तो कक्षा 10 के मार्क्स या 10th क्लास के मार्क्स अपलोड करने का लिंक www.cbse.gov.in पर एक्टिवेट हो गया है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने सोमवार को 10 मई स्कूलों द्वारा कक्षा 10 के मार्क्स को अपलोड करने के लिए लिंक एक्टिवेट कर दिए हैं। Cbse की ओर से इंटरनल असेसमेंट के आधार पर दसवीं कक्षा के मार्क्स अपलोड करने का लिंक ई परीक्षा 2021 पोर्टल और cbse I T dot in पर उपलब्ध कराया गया है। Cbse से मान्यता प्राप्त देश भर के प्रभु देश भर के स्कूल अब छात्रों के मार्क्स अपलोड कर सकते हैं। इससे पहले इसी महीने Cbse ने 10वीं के छात्रों के लिए मार्किंग स्कीम भी जारी की थी। cbse board ने संबद्ध स्कूलों को 11 जून से पहले मार्क्स अपलोड करने के लिए कहा है। 1 मई को Cbse की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार Cbse कक्षा 10 के नतीजे 20 जून 2021 को घोषित कर दिए जाएंगे। तो अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट चेक करेंगे तो इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। हर साल छात्रों के असेसमेंट के लिए प्रत्येक विषय में 100 से ज़्यादा 100 तय हैं, मतलब 100 नंबर तय होते हैं। इनमें 20 अंक इंटरनल असेसमेंट और 80 अंक तार्किक परीक्षा के लिए निर्धारित हैं। हालांकि इस बार कोरोना के कारण वार्षिक परीक्षाएं रद्द कर दी गई हैं। ऐसे में अब 80 मार्क्स का असेसमेंट पूर्व में प्री बोर्ड परीक्षा, अर्धवार्षिक परीक्षा, यूनिट टेस्ट आदि के आधार पर निर्धारित किए जाएंगे। मार्किंग स्कीम की अगर बात करें तो यूनिट या पीरियोडिक टेस्ट की बात करें तो 10 अंक हैं, मिड टर्म और अर्धवार्षिक परीक्षा के 30 अंक हैं, प्री बोर्ड परीक्षा के 40 अंक हैं। ठीक है, स्कूल में कैसे करना होगा आपको अपलोड, तो Cbse की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, फिर वहाँ पर, अ, संबंधित लिंक पर लॉगिन करके डिटेल भरें और 10वीं के मार्क्स आपको सबमिट कर देने होंगे। तो ये सारी जानकारी हमने इस वीडियो में दे दी। तो सभी बच्चों के लिए ये खुशखबरी है कि आपका रिज़ल्ट जल्दी तैयार होने वाला है और 20 जून तक संभवतः आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए। लाइक कमेंट शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही नए नए अपडेट पाने के लिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए।